So my dear friends, welcome you all in this video. मेरा नाम Rameez Khan है और मैं हूं एक business कंसल्टेंट। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है वैल्यू ऑफ योर आवर, यानी आपके एक घंटे की वैल्यू क्या है। क्या आपको पता है कि आपके एक घंटे की वैल्यू क्या है? क्या आपको पता है आपके एक दिन की वैल्यू क्या है? चलिए बात करते हैं कैसे आप इसको निकालेंगे और कैसे आपको पता चलेगा कि आपका एक घंटे का वैल्यू क्या है। सपोज कि आप महीने का एक लाख रुपए कमाना चाहते हैं। अब अगर आप एक लाख रुपए महीने का कमाना चाहते हैं तो एक लाख रुपए को जब आप डिवाइड करेंगे थर्टी से तो आपकी एक दिन की इनकम निकल के आ जाएगी। यानी अगर आप वन लाख रुपीस को डिवाइड करेंगे थर्टी से तो आएगा थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री, यानी तीन हजार तीन सौ तैंतीस रुपए, जो कि हो गई आपकी एक दिन की इनकम। तो क्या महीने में, क्या एक दिन में आप तीन हजार तीन सौ तैंतीस रुपए कमा रहे हैं? अगर हाँ तो आप महीने का एक लाख रुपए कमा रहे होंगे अगर आप हर दिन तीन हजार तीन सौ तैंतीस रुपए कमा रहे हैं, राइट। अब बात करते हैं कि एक दिन का जब तीन हजार तीन सौ तैंतीस रुपए हो गया तो आपका एक घंटे का वैल्यू कैसे निकलेगा। तो इसी तीन हजार तीन सौ तैंतीस रुपए को जब आप डिवाइड कर देंगे अपने वर्किंग आवर से, अब आपको ये जानना जरूरी है कि एक दिन में आप कितने घंटे काम करते हैं। क्या आप सात घंटे काम करते हैं, आठ घंटे काम, आठ घंटे काम करते हैं, नौ घंटे काम करते हैं, दस घंटे काम करते हैं, आपको ये पता होगा। अब एक एज्यूमिंग फिगर लेते हैं कि अगर मैं नौ घंटे काम करता हूं और मेरा ये तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये एक दिन का इनकम है, तो अगर मैं तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस को डिवाइड कर दूं नाइन से, तो जो एवरेज एक घंटे की मेरी वैल्यू निकल के आएगी या एक घंटे की कॉस्ट निकल के आएगी वो होगी तीन सौ सत्तर रुपये एवरेज, यानी तीन सौ सत्तर रुपये। तो अगर मैं तीन सौ सत्तर रुपये हर घंटे कमा रहा हूँ तो मैं एक दिन का तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये और एक महीने का एक लाख रुपए आराम से कमा रहा हूँगा। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आएगी कि इसको आपको कैसे कैलकुलेट करना है। अब मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ, एक बार फिर से आपको रिमाइंड करा देता हूँ। मान लीजिए महीने का एक लाख रुपए आप कमाना चाहते हैं तो एक लाख को आप डिवाइड करिए थर्टी डेज से, तो आपके एक दिन की इनकम निकलेगी जो होगी तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये। अब इसी तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये को आप अपने वर्किंग आवर से डिवाइड कर दीजिए। एक घंटे में अगर आप आठ घंटा, सपोज कि नौ घंटा काम करते हैं, तो जब आप इसको नौ से डिवाइड करेंगे तो तीन सौ सत्तर रुपये एक घंटे की वैल्यू निकल कर आएगी। इस तरह से आप अगर दस लाख रुपए, पाँच लाख रुपए, तीन लाख रुपए, एक लाख रुपए जो भी कमाना चाहते हैं, सेम कैलकुलेशन करके आप अपने एक घंटे की वैल्यू निकाल सकते हैं। यानी एक जो इंसान एक लाख रुपए महीना कमाना चाहता है उसकी एक घंटे की कीमत तीन सौ सत्तर रुपए है। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ट्रैकिंग करने के लिए कि आप सही रास्ते पे हैं, क्या आपने जो गोल बनाया है, जो आपका मिशन है महीने का एक लाख दस लाख तक पहुंचने के लिए, तो उसके लिए क्या आप अपने एक घंटे में तीन सौ सत्तर रुपये, एक दिन में तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये कमा रहे हो? अगर हाँ तो डेफिनेटली आप अपने गोल अचीव करोगे। अगर नहीं तो आपको मेहनत करने की ज़रूरत है कि आप अपने पर डे की वैल्यू और पर आवर की वैल्यू पे ज़रूर फोकस करें।
सो माय डियर फ्रेंड्स, मैं अब आप लोगों से चाहता हूं कि आप सब भी अपने एक घंटे की वैल्यू और एक दिन की वैल्यू निकाल के हमें नीचे कमेंट करें। अगर आप कमेंट करेंगे तो हमें अच्छा लगेगा। और इसी चीज़ से रिलेटेड मैं आपको एक और ज़बरदस्त वीडियो देने वाला हूं जिसमें आपको और ज़्यादा प्रोडक्टिव कैसे हो, अपने वर्किंग आवर्स में कैसे आप प्रोडक्टिव हो, उसके बारे में बात करेंगे। सो माय डियर फ्रेंड, इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ऐसे और अच्छे अच्छे videos के लिए। I will see you guys in the next video. Thank you so much.